ये 11 खिलाड़ी जिताएँगे भारत को चौथा टी मैच। चौथे टी मैच में 250 रन बनाएगी टीम इंडिया। सूर्या रिंकू की जोड़ी ने तैयार किया मास्टर प्लान। नमस्कार दोस्तों, क्रिकेट के एक और नए वीडियो में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, कौन से 11 खिलाड़ी जिताएँगे भारत को चौथा टी मैच? आखिर चौथे मैच में किस प्लान के तहत 250 रन बनाएगी टीम इंडिया? और सूर्या रिंकू की जोड़ी ने कौन सा मास्टर प्लान तैयार किया है, सब कुछ जानेंगे इस वीडियो में। लेकिन उससे पहले यदि आप भी सूर्या रिंकू की जोड़ी को दिल से पसंद करते हैं तो यार वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। दोस्तों, जैसा कि आप लोग जानते हो कि भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच पाँच टी मैचों की सीरीज़ खेली जा रही है, जिसमें तीन मुकाबले हो गए हैं और इन मुकाबलों में टीम इंडिया दो एक से आगे है। यानी कि टीम इंडिया ने दो मुकाबले जीते हैं, वहीं ऑस्ट्रेलिया ने तीसरा जो टी मुकाबला हुआ था उसमें बाजी मारी है। तो अब ऐसे में जो चौथा मुकाबला है वो काफ़ी ज़्यादा रोमांचक होने वाला है। यदि टीम इंडिया ये मुकाबला जीत जाती है तो सीरीज़ पर भी कब्जा कर लेगी। वहीं यदि ये मैच ऑस्ट्रेलिया जीत जाती है तो फिर पांचवा मैच अति रोमांचक होने वाला है। तो ऐसे में सूर्या और रिंकू की जोड़ी ने मिलकर एक खास प्लान तैयार किया है जो कि चौथे मैच में काम करेगा। आखिर क्या है सूर्या रिंकू का प्लान, जानेंगे आगे, लेकिन उससे पहले अपन जानते हैं चौथे मैच के लिए जो टीम इंडिया की प्लेइंग इलेवन होगी वो क्या होने वाली है। तो सबसे पहले तो हम आपको बता दें, इस मैच के लिए तीन खिलाड़ियों की जो है वो वापसी हो गई है। तो इसमें सबसे पहले तो हम आपको बता दें कि श्रेयस अय्यर, दीपक चहर और मुकेश कुमार फिर से लौट आए हैं। यानी कि ये तीन खिलाड़ी फिर से प्लेइंग इलेवन का हिस्सा बनने वाले हैं। अभी तक श्रेयस अय्यर जो थे वो रेस्ट पर थे और दीपक चहर पिछले एक साल से टीम में नहीं खेल रहे हैं। तो ऐसे में जो अब ओपनिंग करेंगे वो रहेंगे यशस्वी जायसवाल, ऋतुराज गायकवाड़, ये दोनों ही ओपनर की भूमिका निभाएँगे, कंफर्म है हंड्रेड परसेंट। नंबर तीन पर ईशान किशन जो कि विकेट कीपर बल्लेबाज के तौर पर खेलेंगे। नंबर चार पर सूर्य कुमार यादव जो कि कप्तान ही है। नंबर पांच पर श्रेयस अय्यर, जी हाँ दोस्तों, श्रेयस अय्यर की वापसी हो गई है जैसा कि मैंने पहले ही बताया है, और ये बड़ा रोल निभा सकते हैं चौथे मैच में। नंबर छह पर रिंकू सिंह, नंबर सात पर दीपक चहर। देखो दोस्तों, दीपक चहर की भी वापसी हो गई है, पिछली बार वो बेंच पर बैठे रहे थे लेकिन चौथे मैच में उन्हें मौका मिल सकता है। नंबर आठ पर रवि बिश्नोई जो कि मुख्य स्पिनर रहने वाले हैं। नंबर नौ पर अर्शदीप सिंह, नंबर दस पर अभी भी प्रसिद्ध कृष्णा या आवेश खान में से किसी एक को मौका मिल सकता है नंबर दस पर, क्योंकि प्रसिद्ध कृष्णा अभी थोड़ा सा मतलब एक मैच के आधार पर उन्हें शायद ही भगाया जाए, लेकिन हाँ आवेश खान के मौका मिलने के ज्यादा उम्मीद जताई जा रही है, ज्यादा चांसेस हैं। और नंबर 11 पर रहने वाले हैं मुकेश कुमार जो कि अपनी शादी के बाद अब लौट आए हैं, रायपुर में चले गए हैं। तो ऐसे में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ चौथे मैच में ये होने वाली है टीम इंडिया की प्लेइंग इलेवन। तीसरे मुकाबले में हार के बाद ड्रेसिंग रूम में रिंकू ने प्लान रखते हुए कहा कि अब हम पहले यदि हमारी बैटिंग आएगी तो हमें 222 नहीं सीधा 250 रन बनाने होंगे, क्योंकि दोस्तों जिस प्रकार की पिचें हो जाती हैं बाद में जो कि सेकेंड बैटिंग आती है तो उस प्रकार से 222 भी अब कम लगने लगा है। तो ऐसे में रिंकू ने साफ़ कहा है कि मुझे कम से कम 20 गेंदें खेलने का मौका मिलो। लास्ट मैच में तो मुझे खेलने का मौका ही नहीं मिला। लेकिन दोस्तों, यदि अब रिंकू सिंह ने जो बात कही है, उसके अनुसार उन्हें अब पांचवें नंबर पर मतलब भेजा जा सकता है। तो ऐसे में आप लोग जानते हो कि रिंकू सिंह किस प्रकार से कमाल दिखा सकते हैं अपने बल्ले से और टीम को 250 रन तक पहुँचा सकते हैं। वही दोस्तों, रिंकू के प्लान पर उस कप्तान सूर्या ने भी मोहर लगाई और बाकी खिलाड़ियों के साथ कोच वीवीएस लक्ष्मण ने भी तालियाँ बजाते हुए रिंकू के प्लान को स्वीकार किया। तो दोस्तों, चौथे मुकाबले में टीम इंडिया को ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ पहले बल्लेबाजी करते हुए कम से कम कितने रनों का टारगेट देना चाहिए? क्योंकि दोस्तों, तीसरे मुकाबले में तो 222 रन बनाए थे, उसके बाद भी टीम इंडिया हार गई थी मतलब डिपेंड नहीं कर पाई थी। तो अब आपके अनुसार चौथे मैच में यदि पहले बैटिंग आती है तो टीम इंडिया को कितने रनों का लक्ष्य देना चाहिए जो कि सेव रहेगा ऑस्ट्रेलिया के सामने? कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय सिया राम।